वेल्कम बैक टू आर यूट्यूब चैनल आप सभी अच्छे होंगे और प्रिपेशन भी बहुत अच्छे से कर रहे होंगे ठीक है और बच्चो तो बिसिकली आप लोगों को बता है यह अपना थर्ड मोग टेस्ट है तो मैंने अल्वीदी दो मोग टेस्ट की वीडियो अप दोट रहे हैं और हैं जसमुकर मोग टेस्ट मिल रहे हैं सिवानी ऑंच ठाब कर रही है मैं चैनल कि उसका बस यह अंसर रहेगा ठीक है meha करने आप लोगों को जो क्वेशन में जो मैं जिस अप्रोच से मैं क्वेशन सौल कर रहे हूं वह अप्रोच वैसी होनी चाहिए आपकी आपको यह भी पता होना जी कि बाकी के सेकंड थौर्ड फूर्थ क्यों इनकरेक्ट तो आपको इतने डेप्थ में अंडरस्टेंडिंग पर्टिक्लर वुष्ण के जॉप कर रहे हैं तो बच्चे पूछ रहे हैं क्यों प्रेक्टिस कहां से करें तो बच्चे आप प्रिविश्ट यह लगाओ ना वह काफी अच्छे क्वेशन साप लगा सकते हूं ठीक है अब उसमें भी 11-12 तो आपका में 12 का ही जाधा पूछा बच्चों आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फोलो कर सकते हो ठीक है महां पे आपको शोट नोट्स है ना जैसे आप लास्ट तेम डिविजन नोट्स कर तो वहां पे आपको मिलेंगे है ना कुछ इंपोर्टेंट क्वेशन जो हमें वैसे सोल नहीं होते हैं लेकिन हमें आपको दूंगी प्रिपरेशन स्ट्रेटिजी तो वह सब आपको देखने को मिलेगा तो आप मुझे इंस्टाग्राम पी फोलो कर सकते हैं लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा ठीक है तो चलो फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं देर किस बात की वीडियो शुक्त में लिए गाए झाल सब्सक्रिप्शन में आपको आपको मिलेगा दोतना को अंगा मिलनों प्रीप्शन में आपको शक्वाइग को मैंच के सचाने को चलो ते Merci Your कमें कि मुझे देखना सबस्ट मुझे होलें किस अंद्स्टे वीडियो हैं वीडियो जलेर अच्वा प्लीस स्टेबल कनफर्मर ओफ इथेन अब आपको पता इथेन क्या होता है यह होता है है ना अब लोगों ने स्टेगर्ड एकलिप्स यह सब फूम तो पढ़ी होंगी अगर बेटा मैं इसको न्यूमन फोम में बनाऊ तो मैं कैसे बनाऊंगी देखो इधर यह तो मेरे पास क लेकिन हम यह दो सिर अव्ल्षय के आपको स्टेग hell कि अगर मैं इसको इक फूम बनाऊं इसकी तो क्या बन जाएग है तो इन पर इक इक्लिप्सकर तो इसको है पट्चे और यह आपकी ऐखकलिप्स फूम है कि कि आह मैं कि तो तो आपको दिखाने के लिए आपको दिखाया हुआ इस तरीके से वैसे आप इसका 3D देखोगे तो एक दम एक दूसरे के पीछे है तो दाइडरल एंगल इसका कै जीरो है और यही लीस्ट स्टेबल होता है क्योंकि आप देख रहे हैं है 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 तो इसमें स्ट्रेंड की करेंगे बच्चों जो बच्चे हिंदी मीडियम के है आप प्लीज हिंदी का क्वेशन पड़ो ठीक है आपको समझ में आएगा कि मैं क्या बूल रही है ठीक है चाल उसके बाद सेकिंड क्वेशन है सेकिंड क्वेशन यह कहता है कि मेजर प्रोड़क्ट ओफ फोलोइंग कै प्रोड़क्साइड यह क्या है प्रोड़क्साइड है एंड तुम लोगों ने पढ़ा होगा कि अगर मेरे पास एच बीयार इंदा प्रेजन्स फपर ओक्साइड दिया हुआ है तो उस केस में मेरा कौन सा रूल लगता है सचा सचा कुछ बच्चों ने तो सोच लिया होग का एंटी मारकोनिकोव रूल लगता है अब यह रूल क्या कहता है माम यह रूल यह कहता है कि जो रिएजेंट आप ले रहे हूं उसमें जो नेगेटिव पार्ट है वो कहां पर जाएगा वो वहां जाएगा जाएगा जहाँ हैं अब जाधा का है आओ फिर देखते हैं यह देखो बनाओ इसको है सिस्ट्री सी एच सी एच टू भी यह ठीक है यहां पर नंबर फाइडोल जाता हूंगे वहीं पर लगेगा बच्चे ध्यान लगना एंटी मार्कोनिक व्जूरूल सिरफ आप कब लगाऊगे जब आपके लगाऊगे उसकेस में आपका सिंपल स्टेबिलिटी ओफ कार्विगटाइन जो आप मार्कोनिक व्जूरूल पढ़ते हो तो अक्वाडिंग टू इसका आंसर क्या हो जाएगा बिच्चो फिर इसका अंसर हो जाएगा वान ठीक है नेक्स क्वेशन पर जलते हैं नेक्स किलो हर्ट्स यहां पर आपको बिटा फ्रिक्वेंसी गिवन है 1368 किलो हर्ट्स ठीक है दा वेवलेंथ ओफ द इलेक्ट्रो मेगनेटिक रिडिएशन बाइशन बाइदा ट्रांस्मिटर इस आपको वेवलेंथ बतानी है और आपको स्पीड ओफ लाइट अल्रेडी गिवें यह देखो डारेक्ट फॉर्मूला बेस्ट है अगर आप लोगों को फॉर्मूला पता है तो आप यह असानी से कर लोगे अगर आपको फॉर्मूला नहीं पता है बच्चे तो फिर दिक्कत होगी ठीक है तो मेक्शूर आपको फॉर्मूला पता हो अब क्या होता है फ्रिक् is equal to c by lambda और lambda क्या हो जाएगा c by mu चलो फिर value पूट कर देते हैं 3 into 10 to power 8 meter per second और आपका frequency क्या है 1368 into 10 days to power kilo में है उसको हर्ट्स में change करो 10 की पावर 3 हर्ट्स और एक हर्ट्स को पर सेकेंड आप लिख सकते हैं तो देखो पर सेकंड से पर सेकंड कैंसल आउट हो जाएगा and आपको क्या मिल जाएगा आपका answer मिल जाएगा इसको solve कर लोगे इसको solve करने के बाद आप लोगों का answer आएगा 219.3 मैंने का था ना आप लोगों को जब भी आप physical का question करते हैं ध्यान रखना unit का ध्यान रखना है unit को साथ लेके चलना बच्चों ठीक है चालो next question में move करते है next question कहता है incorrect statement among the following is तो first statement ध्यान से सुनना बहुत ही ज्यादा important question है बहुत ज्यादा paper में पूछा जाता है actinoid contraction is greater for element to element than lengthenoid contraction देखो बच्चे आपने ये तो सुनाया कि ma'am lengthenoid contraction होता है ठीक है आप बोलतो हो ना 4F lengthenoid contraction में क्या होता है 4F में electron फिलोने के वज़े से उसका poor shielding effect होता है है ना तो nucleus or जो आपके valential electron उसमें attraction क्या होता है काफी ज्यादा होता है जिसकी वज़े से size बहुत करता है है and same actenoid contraction भी होता है बट यहां पर बात यह ध्यान दखने की है बच्चो कि जो actenoid contraction होती है वो जादा होती है due to due to poor shielding of poor shielding of 5F electron 5F electron का shielding effect बहुत ज्यादा पूर होता है इस वज़े से actenoid contraction ज्यादा होती है तो याने की ma'am यह statement तो correct है उसके बाद देखो most of the trivalent लेंट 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 की बात करूं तो most of the lengthenoid जो की plus 3 oxidation state में होते है वो color होते है उनके पास FF transition होती है तो यह सरासर गलत statement और हम से यह कुछा था बाकि भी देख लेते हैं लेंथ नोटस और्स गूट लेंट कंणक्टर उफित एलेक्रिसिटी जा तो गूल होते है यह जिब हम से जाथा ने कंचे ने काइस ने कमटर टींड कर्ट सेमेंट लेकिन जो सेकिंड वाली statement वह आपकी थीक है नेक्स्ट क्वेशंट पर चलते हैं नेक्स्ट क्वेशन आपको क्या रहोते हैं नेक्स्ट क्वेशन आपको कहता है Twenty Inflaipon that will react with Hinsbergや Island to give loose solid which dissolve in alkaloaf Egamba Heinzberghagant क्या होते हैं थीak Yap Penzene तो मैं लिखे फिर ठीक है बेंजीन सालफोनिल फ्लॉराइड होता है आपका हिंस्बॉक रिएजेंट ठीक है बेसिकली इस रिएजेंट को हम यूज क्यों करते हैं डिट्वरेंशियके लिख्लो डिफ्रेंशियके बिट्विन प्रैमरी सेकंड़ी और अगर आपको डिस्टेंगविश करना च्दिवेंट करते हैं हिंस्बॉक रिएजेंट का यूज कर तो विच्छे जो आपका प्रैमरी आमीन ओता है प्रैमरी आमीन जब इसके साथ रियक् पॉंड मिलता है और जब आप इसको अलकली यानि की बेस में डिजोल करते हैं तो वह सोलूबल होता है अगर मैं बात करूं सेकंडरी अमीन की तो वह क्या होता है इन सोलूबल होता है यह बहुत इंपोड़ेंड है अगर मैं यह तो रियक्ति नहीं करता है तो आपका से पूचा है कि विच डिजोल इन अलकली तो आप देख लो आपको क्या देखना है यह तो नाइट्रो है यह सेकंडरी अमीन है थर्ड वन इसकरेक्ट क्योंकि यह कह तुम लोगों का प्राइम्रियमीन है चल्ड उसके अग्रियमीन है तो सब्सक्राइम में कि लिएट्रोड एक्षण के यहरेकशन से उसमिर इसलिवत की में प्सक्योच द्रभा ओंबे किसम बाते है कितन इसे शकनवाफ तो फेह इंचिंह को फो रॉक्श कर नाइट इसकरेंज सथे हैं टो नियूल इसे सब्सक्श देख चैन तो अब दिस्प्लेस्में कर रहा है। यह कौन सा एक्जामपल हो गया। मेटल डिस्पेसमेंट रिक्षन तो सेकें इसका करेक्ट हो गा। थर्ट बड़न भी क्या है। दिस्प्लेस्मेंट रेक्षन अबस लेकिन द्यान सब्सक्राइब आप से कर रहा है नेक्स क्वेशन पर आई यह वाला क्वेशन अगें मतलब यह लगा लो जितने भी मैंने तुम्हें मोग टेस्ट में क्वेशन कराया ना सारे के सारे बहुत जादा इंप्वाटन है एंड एर हाई चांसे की ऐसे क्वेशन आपके एक्जाम में आने वाले हैं आप से ड्राइधर की प्रेजन्स में रेक्शन किया है किसलिए ड्राइधर डालते है तो अवोएड ताकि हम अवोएड कर पाएं असिड बेस रेक्शन ठीक है तो बस यह यहां पर एसे लिख लो तोड़ा और अच्छा आपको देखना है तो ऐसे लिख लो तो देखो इसका आयूप एक नेम कैसे लिखोंगे 1234 है ना फंक्शनल गूप वाला जो यहां पर ओएच जो है फंक्शनल गूप उसको लोगेस तंबर देना है ना तो यहां से नंब्रिंग करनी पड़ेगी तो यह क्या हो गया है टू मिथाइल ब्यूटेन टूओल है क्य टू मिथे निक्स नेक्स क्वेशन क्या है निक्स क्या प्लू को सब थीमें ना इसिट इंपे ना उड़र गिवन एस यह बिलुक्ण ठीक है कि है को इस इक स्ट्रेंथ हो जादा होता है चिद अच बूलाउड बगास यह एस साइसउ आपको पता है फ्लोरीं सबगत तरफ तो डौरीन बढ़ा है ब्रोमीन और बढ़ा है इयोटी नौर बढ़ा है तो है की एज प्लस निकल जाएगा तो तो दोनों ही स्टेट्मेंट क्या है तू है और आप से यह भी पूछता की और दिटिए करेक्ट एक्स्प्रीणेशन है यह नहीं तो आप बोल देते हैं। यह करेक्ट एक्स्प्रीटेशन भी है। तो स्टेटमेंट 1 एन्स टेमेंट 2 वाद अटों। Okay! Next question. Next question कहां से है यह थर्मो डैनमिक्स से। क्या बोल रहे है which among the following is the correct relation between CP and CV CP and CV क्या होता है CP होता है तुम लोगों का heat capacity heat capacity add constant pressure CV क्या होता है heat capacity add heat capacity add constant volume ठीक है इसका relation के direct relation मेर्स relation बोलते है इसको CP minus CV is equal to direct आप ध्यान रखिए derivation करने की बिल्कुल पर नेट लिए CP minus CV is equal to R तब करते है जब आप अगर माल लो 11th exam दे रहे होते है इसकूल के exam वहां पर इंपोर्टन है derivation अगर मैं आपके एंप्रेंस point of view से देखू competitive exam point of view से देखू वहां पर आपसे रिलेशन ही पूछा जाएगा derivation आपसे नहीं पूछेंगे question number I don't know कुण सा कितने हो गए यह वाला देखते हैं मैं यह तो question आप कितनी बार कराओंगे इतनी बार कराते हो reason यही है इतनी बार कराने का ताकि आपको यह बता पाओं कि जो आप exam में appear हो रहे हो वहां पर यह question आ रहा है ठीक है चली PCL 5 का अब तो याद ही होगा ना PCL 5 में क्या होगा 5 bond pair होंगे 0 loan pair होगा तो यह तो हमारे पास क्या होगा trigonal by pyramidal होगा देखो कौन सा PCL 5 का A का 4 A का 4 मेरे पास 2 option में है ठीक है B का देखो चेक करने की जुरत नहीं है दोनों में 3 है ठीक है SF6 octahedral C का देखो C का क्या आएगा यहां पर देखो BRF5 BRF5 में 5 bond pair और 1 loan pair square pyramidal होगा and BF3 क्या होगा तुम्हारा trigonal planar होगा यानि की D का क्या होगा second तो बस तो फिर mark कर दे तो option number first ठीक है यह हो जाएगा कि नेक्स चलते हैं कि नेक्स्ट क्वेशन देखो नेक्स्ट क्वेशन कह रहा है दा फॉलोइंग सॉलूशन वर प्रिपेर्ड बाइड डिजॉल्विंग 10 ग्राम ओफ ग्लुकोस ठीक है तुमने 10 ग्राम ग्लुकोस लिया है 250 ml वोटर में ठीक है जिसका प्रेशर है पीवन आपको राइट ऑप्शन बताना थोड़ी एक चीज़ नोटीस कर पारें बच्चे क्वेशन कहां से पहले तो यह देखो यह तुम्हारे सॉलूशन वाले चाप्टर से क्वालिगेटिव प्रोवर्टी अगर तुम में से बुच्छा में टॉपिक कॉन सा है अब देखो सब में अमाउंट ओफ सुल्यूट तो सेम ली है ठीक है एंड जो सुलूशन बना रहे हैं वो दस ग्राम धाइसो एमल में बना रहे हैं हमें पता है बच्चे पाई क्या होता है आइटा इन्टू सी इन्टू आर्टी बट यहां पे सब के केस में आयोटा वोल्तू फेक्कर क्य क्या होगा given mass by molar mass divided by volume लेकिन हमारा volume तो सेम है सब में 20 ml amount of solute भी सेम है तो याने कि हमारा जो स्मोर्टिक प्रेशर वो किस पर डिपेंड करा बटा molar mass पे तो जिसका molar mass ज्यादा होगा उसका osmotic pressure कम होगा तो molar mass सबसे ज्यादा सूक्रोस का है सूक्रोस का 342 होता है तो आपका यहाँ पे कहें P3 दो सबसे पीच्छे आजाएगा ना क्योंकि सबसे ज्यादा है उसका उसके बाद अगर मैं बात करूं यूरिया का यूरिया का सबसे कम molar mass है तो वह सबसे आगया जाएगा और बीच में P1 आ जाएगा तो P2 P1 P3 इस तरीके से और करेंगे ठीक है P2 P1 P3 है क्या option हाँ है समझ आ गई देखो ग्लुकोस का कितना होता है 180 होता है ठीक है और इसका P2 P1 है confuse नहीं होना है यूरिय का 60 है इसका osmotic pressure P2 है सुकरोस का 342 है और इसका P3 है तो सबसे पीच्छे आ जागा ना मास जाद ऑस्मोटिक प्रेशर कम P2 सबसे आ जागा जागा और बीच में बीच में नेक्स्ट क्वेशन करो अब वो बोल रहे है कि जो इससे मेजर प्रोड़क्ट मिल रहा है वो हमें याने की बच्चो एक तो यह वाले एच निकलने की possibility है याद करो या फिर यह वाला एच निकलने की possibility तो यह कहरे है जो यह वाला एच निकलेगा ना उससे आपको मेजर प्रोड़क्ट मिलेगा तो हमें गे मिल रहा है ठीक है तो यह किसके according मिलती है हम बोलते है ना more substituted alkene will be more stable तो यह क्या है सेट्जेफ रूल ही तो है तो सेट्जेफ रूल के according ही तो हमें क्या मिलती है बच्चो अलकीन मिलती है ठीक है तो इसका अंसर आ जाएगा मज़े आ रहे होंगे ना बता कोमेंट सेक्षन में जरूर बताना मज़े आते मैं तुम्हारे कोमेंट्स पढ़ती हूं ठीक है उसके बाद देखो था मोलर कंड़क्टेंस ओफ नसील एचल और सीएस-3-C1 ठीक है और मज़ा भी तब आएगा जब आप लोगों ने यह 426.45 HCl की दी हुई है कितनी दी हुई है बच्चे 426.16 CS3-C1 sodium acetate की दी हुई है 91.0 आपको निकाला मोलर कंड़क्टेंस CS3-CoH का तो कैसे करेंगे इन दोनों को अड़ कर दो 426.16 प्लस 91.0 आपको क्या नहीं चाहिए मैं हमें CS3-CoH तो चाहिए लेकिन हमें NaCl नहीं चाहिए तो माइनस कर देते हैं NaCl की वैल्यू बस सोल कर लेना कितना आ जाएगा इसका अंसर सोल कर लो बिटा इसका आ रहा है 390.71 ठीक है एक बार अंसर प्रोस चेक कर लेना बिटा dog how to next question कहा से है तो तो सोच लिया कहा से और एठेशम नहीं कर सकते हम छोडना बहुत क्वेशन हाते है पएपर में जा्या पार एक्जामिनर का फिबरिटा लुम कहीए बहुत प्राउर तो कैसे बनाओंगे देखो यह थाइलीन हो गया यह आपका हो गया डायमीन टेट्राइसिटेट तो चार हमें ऐसी टेट आइन बनाने पड़ेंगे कि ठीक है देखो कि ठीक है ना बात अच्छ अब क्या होगा डोनर एटम देखो इसमें दो तो यह है नाइट्रोजन जो मेटल को दोनेट कर सकते हैं चार यह उक्सीजन है एक दो तीन चार तो यहां पर अपने पास बिटा हेक्जाडेंटेट लिगेंड है पहली चीज़ विद फोर उक्सीजन और टू नाइंट्रोजन डोनर एटम्स ठीक है तो इसका फॉर्स्ट ओप्शन करेक्ट होगा इसके बाद क्वेश्शन नेक्स्ट क्वेस्टन है तक करेक्ट ौफ टू शिट्याइ मिथाल चाहिए तो फॉर्स्ट ओप्ष्न लग रहे है कर देखते हैं वन तू थी फोर फाइव 6 7 8 9 10 2 पे मिथाइल है 6 पे मिथाइल है ठीक है जी और 4 पे इन है 2 6 डाइमिथाइल डेक 4 यह तो अपना डेफिशंसी जो होती है डेफिशंसी डिस इस ऑफ बताओ किसकी कमी हो जाने की वज़े से यह बीमारी होती है बताओ वाइटामिन बीवन टू ठीक है नेक्स्ट क्वेस्चन करेक्ट सीक्वेंस उप्वर बॉन एंथल्पी उफसी एक्स देखो बॉन एंथल्पी बोलो औरजी बोलो क्या मतलब होता है एक बात बताओ किसी कब अगर बॉन डूण है है ना उसके बॉंड को ब्रेक करने के लिए तुम्हें जादा अनर्जी देनी पड़ेगी मानते हो नहीं यह वाली बात तो बस वही है जिस जो बॉंड जादा स्ट्रोंग होगा यहां पर में लिख देती हूं कि बौन फेम जितनी जादा ख़ुगी उतना ही कि वगा बौन डिश्यशन अनर्जी तो आप देखो इधर कहां पर आपको दिख रहे एधर sono्मी से लग是啊 तो वही सेम बात भी जो मैंने बोली थी छोटा छोटा बॉन स्टोंग तोडने के लिए जादा नर्ची फिर उससे बढ़ा इस तरीके से आप उडर लगा देंगे ठीक है बच्चा चालो क्या हम इस पहले तो देखो यह कहां से कहां से पैचानके जो मेरी कमपाउंड 70 देखंगे और उनिक ऊंपाउंड कंटेंन 78% कार्बन का 78% बागी जो बत्यफ वह फॉर्म आहां पॉर्म पोड़ान पेल की नेपिज आप फॉर्मुला इक इंपेड़ी कल उन्फॉर्म पॉर्म तेस्ट में भी क्वेशन करा था तो कार्बन आपका 78% है ऐसे लिख लेते हैं ठीक है कार्बन आपका 78% है ठीक है और बाकी कितना मचेगा ये 22% ठीक है अब आपको क्या निकाले नंबर ओफ मोल्स निकाले हैं तो कैसे निकालोगों 78 by 12 22 by 1 तो ये कितना आ रहा है इसको सोल करोगे बिटा 78 by 12 कितना आ रहा है 126 पर जाएगा ये 6.5 अब क्या करना होता है इसको छोटे नंबर से डिवाइड कर दो दोनों को तो यह आजाएगा वन और यह आएगा राउंड त्री पॉइंट सम्थिंग आ रहा है तो इसको अप्रोक्सिमेट करके हम 3 लिख देते हैं ठीक है तो यह क्या हो जाएगा अपना कार्बन एक हैं और हाइडोजन तीन है तो यह इसका एंपेरिकल फॉर्मला होगा ठीक है यह इसका एंपेरिकल फॉर्मला होगा नेक्स्ट कोईशन करते हैं बीएफ थ्री प्लेनर एंड एलेक्ट्रों डेशिंट कंपाउंड हाइब अब बीएफ थ्री प्लेनर होता है तो आपको बेटा उसका स्ट्रक्चर बना पाइने आना चाहिए क्या है थिए नंबर ओफ सिग्मा बोन काउंट करो 123 जाने कि 3 सिग्मा बोन के करेस्पोंडिंग स्पीटू होती है अन्ज नंबर ओफ एलेक्ट्रों कितने राउंड सेंट्रल एक्टम कितने है दो दो 6 तो दल 6 एलेक्ट्रों से तो स्पीटू कहां गया यह तो इंदी में ना स्पीटू एंड सिक्स क्योंकि छे एलेक्ट्रों है ना तभी दोग बिचारे के पास कम ही है एलेक्ट्रों डेफिजेंट है चलो यह वाला क्वेशन करते हैं पीके बी ओफ डाइमिधाइल अमीन आपको दिया हुए आपको करेक्ट अब आपको पता होना चे कि क्वेशन कौन से टॉपिक से है यह तो पता है आपको आएने के लिए लेकिन यह सोल्ड हाइड्रोलिस से है तो सोल्ड हाइड्रोलिस के फॉर्मले भी काफी जादा इंपॉर्टेंट है बट मैं फिर कह रही हूं पहले अपना 12 अच्छे से करो 10 फिर 11 पर आना ठीक है चलो अगर मैं बात करो पी एच क्या फोर्मूला होगा इसका क्या फोर्मूला होगा इसका पीके डब्ली आफ ओफ पलस पीके माईनस पीके भी ठीके यही फॉर्मॉला होता है देखो तो हाफ ओफ पीके डब्ली क्या होगा फोर्टीन होगा प्लस पिके कितने है बच्च्चे पीके हमारे पास है 4. 4.77-3.27 थीके आप इसको क्या कर सकते है वो जाएगा हो जाएगा इसको सवाल करने पर आरहा है आपका आपका आशर आएगा राउंड 7.75 तो इसको आपको सोल कर के यह फॉर्मुला बेस्ट क्वेशन नेक्स्ट क्वेस्टन देखो एक्षिन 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 सुनना बहुत इंपोर्टेंट क्वेशन है पहले तो डिसाइड कर लो कहां से आया क्वेशन केमिकल कानेटिक्स कर एंथेल्पी आपको दी हुई है विटा माइनस 4.2 किलो जूल पर मोर्ट उसके बाद ए मैं और हम improvemo है आपको दी हुई है करेक्षिन एक्षिन आपको अधे इनगा अपको डियू आभाल बना है आपको आपको कारेक्षिन अनटिक्स कर नेटिक्स के तो आपको था सारे पर इससे गएर् केमिकल अनिटिक्स के तो सारे ग्राफ इमे को इम्पोर्ट table dólar हम के framework के कि इसमें बराबर यह नहीं हो सकता। इसमें भी प्रोड़क्त की अनर्जिन कम हैँ तो यह हैं वाला क्या होगा करेक्ट ग्राफ होगा इतना अगर आपको मालूम था ना एक्जोथर्मिक है तो आप कर लो कि इसके बाद देखते नेक्स्ट क्वेशन मेटा मेरी काफी इंपोर्टें और पॉपुलर क्वेशन है इसमें से कौन मेटामर शो करेगा देखो इसका अंसर वैसे फॉर्थ हुगा मेटामर क्या होता है ज यह होता है ना अगर मैं बनाऊ तो देख लो चेक करो दस ही आपके क्या है और चार कार्बन और एक उक्सीजन इक बाए बताए इसको मैं ऐसे भी तो लिख सकते हो ना देखो अभी भी तो इसका मॉलिक्लर फोर्मला तो मैंने चेंज ही नहीं किया है ना इसके अलावा आप वर भी बना सकते हो जैसे माल नेते हैं यह भी बना सकते हो अनुट कि हरना ऐसा भी लिख सकते हो आए यह कि देखूय कि ह रहना देखों अभी भी वही है कितने है और स्थी candle से पहले में और सभ आप इस तरीगे से भीगा इसमें अफस में इस तरीके से सोल कुरा भाजी नहीं बाकी नहीं बांकी देखेंगे साधा जलो जर्कोनियम और होफियम हे प्रस्थ उनकी आल्मोट टो लेंफिनोइट गोचर्एं केते हैं कि नेक्स कवेशन आपको कहते हैं आपको पेहले मोग टेस्ट में कराया था दुबारा भी मैं इसलिए करा रही हूं क्योंकि यह कुछन पेपर में आने वाला है एक बार मैं फिर बता रहे हूं कि ऐसे क्वेशन को कैसे सोल करना है शो तो जो magnetic movement निकालने का formula होता है वो होता है n into n plus 2 boher magnetone where n is equal to number of unpaid electron number of unpaid electron ठीक है आपको जो दिया हुआ है हापे ABCD आपको पहले तो यह चेक करना है कितने number of unpaid electron है ठीक है फिर आप यहाँ पे पुट करोगे and you will get your answer लेकिन हम चाह रहे हैं कि हमारा time save हो exam में तो इसके लिए आप क्या करोगे आपको यह नहीं कि unpaid electron निकाल के यह value पुट करनी है ठीक है इससे भी easy तरीका है जिससे आपको कम टाइम में हो जाएगा ठीक है तो इसके लिए आपको ध्यान रखना है यह number of unpaid electron तो आने ही चाहिए निकालने उसके बिना तो कामी नहीं चलेगा ठीक है और तो 5.8 हो सकता है मालो सब्सक्राइब लेकिन 5.8 ना के 5.9 यह 6 दे दिया तो कोई बात ही आप 6 लगा के आज़ा ठीक है जैसे इस question में देखो अगर मैं सबसे पहले की बात करो यहां पर Hewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewewe इसमें देखो F2 plus D6 होगा, D6 में आपके 4 N pair electron होगे, तो उसके corresponding तुमारा 4.9 सम्थिंग आएगा, तो आप इससे आप कर सकते हो, easily solve, ठीक है, इससे आप solve कर सकते हो, ये वाला question देखो, आपको reagent R बताना है क्या होगा, बेटा देखो, ये आपका aniline है, trybromo aniline है, इसमें आ इसके बाद देखो, R A पैसा क्या डालोगी, कि N2Cl पूरा ग्रुफट जाएगा, तो हमें बता है, या तो तुम डालो H3PO2, या तुम डालो, एथिनोल, ठीक है, ये बहुत important है, ये मैंने आपको name reaction में बताएगा, next चलते हैं, from the following pair of ions, which one is not isoelectronic pair, अब आईसो इलेक्रोनि ठीक है, अब देखो, oxygen में क्या है, oxygen में 10 है, 10 electron है, 8 plus 2, यहा पे भी 10 है, इसमें भी 11 minus 1, 12 minus 2, 10 electron है, इसमें देखो, MN 2 plus क्या होगा, MN का कितना होता है, 25 होता है, 2 चले गई उसमें से, 23 रह गई, iron का 26 होता है, 3 चले गई, 23, यहा पे देखो, iron plus 2, iron plus 2 में क्या होगा, 26 minus 2, 24 electron, लेकिन यहां पे 23 electron, तो यहां पे 4 वाले option में number of electrons के हैं, बराबर नहीं है, तो they are not isoelectronic pair, ठीक है, नेक्स्ट क्वेशन देखो बच्चे, यह भी बहुत important है, chemical kinetics का ironius equation से question है, आप से पूचा है, slope of ironius float, lnk versus 1 by 2 of a first order reaction, आपको इतना दिया हुए slope, आपको value of activation energy बताने, देखो बिटा, अगर मैं ironius equation की बात करूँ, k is equal to a e raised to power e minus e by r t होता है, अब इन्होंने ln लिया हुए, आप अभी दोनों side क्या करते है, ln लेते हैं, ln e 1 होता है, ठीक है, अब lnk versus 1 by t graph बनाया, तो यह तो हो गया y axis पे, और 1 by t क्या हो गया बच्चे, x axis पे, तो तुमारा slope क्या हो जाएगा, minus e by r, और slope की value already given है, कितनी ह मैं थोड़ा से इसको erase कर दो, तो आपको न हो सकता है, दिखें न, slope की value आपको अपको अवरी दी होई है, minus 5 into 10 is to power 3 kelvin, minus से minus गया, activation energy के आजाएगी, 5 into 10 is to power 3 kelvin, into 8.314 joule per kelvin per mol, kelvin से per kelvin कटा, अब आपका answer आजाएगा, अब देखो, मेरा answer activation energy का joule per mol में आएगा, लेकिन उसको जो भी answer आएगा, उसको थाउजन से divide कर देना, तभी kilojoule करके आओगे, वरना गलत कर आओगे, तो इस तरीके से क्या करोगे, इसका answer निकाल दो, ठीक है, इसका answer solve कर दो, कितना एगा, 41.5 एगा, करके देख लेना ये, इसको 8 मान लेना आप, ठीक है, 8 मान के चलोगे क्योंकि काफी जाधा difference है ना, options में, तो आप approximation ले सकते हो, ठीक है, चौल, उसके बाद next question देखो, thermodynamics से है, क्या बोल रहा है, 4 irreversible expansion of ideal gas, isothermal condition, देखो, क्या-क्या बाते हैं, इसमें जो ध्यान अबने, ideal gas है, isothermal condition है, और irreversible है, irreversible है, आपको पता है, अगर मैं बात करूँ, ideal gas, isothermal condition की, तो उस case में, delta U क्या होता है, 0, यानि की, change नहीं हो रहा है, internal energy में, क्योंकि temperature change नहीं हो रहा है, ठीक है, अच्छा, if I am talking about entropy, तो बेटर, total जो entropy होगी, irreversible के लिए, हमेशा, greater than 0 होती है, अगर यहां पर reversible होता ना, तो आपका 0 के बराबर होता, त delta S, total is not equal to 0, ठीक है, next question, यह तो मैंने आपको name reaction में कराया था, जिसने, मैंने name reaction का already, यहां पर लेक्चर ले लिया है, प्लीज आप जाके देखिए, अगर नहीं देखा है, तो, भाही से ही question है, the intermediate compound X, आपको X बता लाए, कौन सी reaction है, अगर जिसको यह याद आ गया है, कौन तो इसमें बिसिकली आप टोलविन से बेंजलडी हाइड बनातों, और उसमें जो complex बनता है, वो क्या बनता है, X joint immediate यह बनता है, ठीक है, OCR, OH, CLP, यह वाला question देखो, यह वाला question भी उसी वीडियो से है, जो मैंने आप लोगों का लिया था, name reaction पर, ठीक है, मतलब, एक ही मो 3 से आप क्या बनाओगे, क्या बनाओगे उने देख लेते हैं, यह तो अपने पास हो है ना बच्चे, गेटरमेन कोच reaction, और यह क्या RCOC-H3 वाली यह अपने पास हेलो फोर्म reaction, acid alcohol यह तो बच्पन से पढ़ रो एस्टरिफिकेशन है, and red phosphorus की प्रिजिस में यह तुमारी HV यह तो बहुत अच्छी बात है यह तो हमारे तीन मोग टेस्ट हो गए हैं, इसी तरह से पढ़ते रही हैं, I hope यह वीडियो helpful रही होगी, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आपको अगर कुछ कहना है तो आप कुमेंट सेक्शन में आप बोल सकते हैं, मैं आपके देफिनिटली देखने वाली हूँ, ठीक है थीक है बच्चों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केर, अच्छे से पढ़ते रहो, मस्त होगे, बाई एव्रीवन